दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आप Paytm एप्लीकेशन से अपने बैंक अकाउंट को रिमूव करते हैं, आपके सामने कुछ इस तरीके से bank account remove करने का ऑप्शन आता है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे रिमूव डिफ़ॉल्ट बैंक। और अगर आप एस रिमूव बैंक पर क्लिक करेंगे तो आपका बैंक यहाँ पे नहीं हटता है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे हमारे सामने आ जाता है you can not, यानी कि हमारा बैंक अकाउंट यहाँ से रिमूव नहीं हो रहा है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। तो आखिरकार अगर आपके Paytm एप्लीकेशन में आपका bank account remove नहीं होता है, यानी कि आपका यहाँ से डिलीट नहीं होता है, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, कैसे अपने बैंक अकाउंट को डिलीट कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आप यहाँ से बैक आइए। बैक आने के बाद आपको Paytm एप्लीकेशन के होम पेज पर आ जाना है। होम पेज पर आने के बाद अब यहाँ पर आपको करना क्या है कि आपको अपने बैलेंस हिस्ट्री पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा यूपीआई सेटिंग, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपका बैंक आ जाएगा। अब रिमूव पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने वही आ जाता है। अपने बैंक अकाउंट को रिमूव करने के लिए थोड़ा सा आप नीचे आइए। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है, थोड़ा सा और नीचे आइए तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है यूपीआई ऑटोमेटिक पेमेंट। आपके Paytm एप्लीकेशन में कोई ऑटोमेटिक पेमेंट सेटिंग चालू होगा या आपका कोई ऑटोमेटिक पेमेंट सेटअप होगा, तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपको यूपीआई ऑटोमेटिक पेमेंट्स पर क्लिक करना है। और हाँ, अगर आप Paytm एप्लीकेशन से पैसे कमाना चाहते हैं तो इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर मिलेगा ऐड मनी टू वैलेट और यहाँ पर देखेंगे ऑटोमेटिक, यहाँ पर मैंने ये सेटअप करके रखा है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। तो अगर आपने कोई भी ऑटोमेटिक पेमेंट चालू किया है तो उसे आपको बंद कर देना है। हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको बताया जाएगा कि आपका ये बैंक अकाउंट है जिसमें आपका ऑटोमेटिक पेमेंट सेटअप है। उसके बाद यहाँ पर नीचे मिलेगा पॉज और मिलेगा कैंसिल ऑटोमेटिक पेमेंट। तो हम इसे सिर्फ बंद करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्या करेंगे, पॉज पर क्लिक करेंगे और उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको अपना डेट डाल देना है कि आप कितने दिनों के लिए इसे आप बंद करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर डेट डालेंगे और उसके बाद यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे आपको अपना यूपीआई पिन यहाँ पर डाल देना है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, अपना यूपीआई पिन हम यहाँ पर डाल देते हैं। डालने के बाद यहाँ से आप राइट करिए। राइट करने के बाद थोड़ा सा वेट करिए। अभी आपको देखने को मिलेगा ऑटोमेटिक पेमेंट्स पॉज, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, यानी कि हमारा ऑटोमेटिक पेमेंट्स अभी पॉज हो गया है, यानी कि बंद हो गया है। अब यहाँ से बैक आते हैं। बैक आने के बाद ये आपका ऑटोमेटिक जो पेमेंट है वो आपका बंद हो गया है। अब बैक आ जाइए। बैक आने के बाद अब यहाँ से अपने बैंक अकाउंट को रिमूव पर क्लिक करिए और यस रिमूव बैंक पर क्लिक करिए। हो सकता है कि आपका बैंक यहाँ से हट जाएगा, अगर नहीं आता है हटता है तो आपको फिर से यहीं पर आना होगा और अब आपको अपने इस ऑटोमेटिक पेमेंट्स को आपको पूरी तरीके से डिलीट करना होगा। तो हम इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर मिलेगा कैंसिल ऑटोमेटिक पेमेंट, इस पर क्लिक करिए और कैंसिल ऑटोमेटिक पेमेंट पर क्लिक करिए। अपना फिर से अपना यूपीआई पिन डाल दीजिए, राइट करिए और उसके बाद आपका ये ऑटोमेटिक पेमेंट जो है वो आपका पूरी तरीके से कैंसिल हो जाएगा। अब बैक आ जाइए।
बैक आने के बाद अब आपको अपना यहाँ से बैंक अकाउंट हटाना होगा, तो रिमूव अकाउंट पर क्लिक करेंगे, यस रिमूव पर क्लिक करेंगे, हमारा बैंक अकाउंट हट जाएगा जैसा कि आप देख सकते हैं। ओके करेंगे और हमारा यहाँ से बैंक अकाउंट रिमूव हो गया है जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा। अब हमारा यहाँ पर कोई भी बैंक अकाउंट लिंक नहीं है। तो बस यहाँ पर आप इसी तरीके से अपने बैंक अकाउंट को रिमूव कर सकते हैं। तो मैं आशा करूंगा आज का वीडियो देखने के बाद आपको पता चल गया होगा और पैसे कमाना चाहते हैं तो इसका वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही।